Hey guys, welcome back to my channel and मैं हूं कविता तिवारी। तो आज मैं आपके साथ अपने गार्डन की जितनी भी baskets हैं ना, वो सब आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। दोस्तों, इन बास्केट में ना अराउंड 40 प्लस प्लांट्स हैं जो कि आप कटिंग से या नर्सरी से पौध ला के अपनी बास्केट्स तैयार कर सकते हैं और नेक्स्ट सीज़न आप इनसे बहुत सारी बास्केट डिवाइड करके बना सकते हैं। जिनके घर में जगह कम होती है और जिनके पास प्लांट्स रखने के लिए नीचे स्पेस नहीं होता तो वो baskets लगा सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगती हैं ये कलरफुल baskets. दूर से भी ये दिखती हैं तो बहुत प्यारी लगती हैं और बहुत अच्छे से सर्वाइव भी करती हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी लगाना चाहते हैं ना ये खूबसूरत प्लांट्स, तो ये वीडियो एंड तक देखिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर पुराने हैं तो लाइक बनता है। तो दोस्तों, फर्स्ट जो प्लांट है ना मेरा है वो है सिंगोनियम। ये भी बहुत प्यारा प्लांट है और इसमें एक छोटी सी देखिए कोलियस की पौध भी निकल गई है अपने आप से। सेकंड है हमारा टैंगलेड हार्ट। ये भी एक बहुत अच्छी वाइन है। ऐसे देखिए कितनी प्यारी प्यारी इसमें से लेयर निकलती है और बुशी हो जाता है प्लांट। नेक्स्ट है हमारा पर्सलिन का प्लांट। ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट है। उसके बाद है हमारा वांडरिंग ज्यू, इसमें डबल शेड के कलर आते हैं लीव्स में। नेक्स्ट है हमारा हमारा गर्मियों की क्वीन है ये पोर्चुला, इसके बिना गार्डन अधूरा है। और नेक्स्ट दोस्तों, इसका नाम मुझे आप बताएंगे क्योंकि मुझे भी इसका नाम नहीं पता, मैंने अपनी फ्रेंड से ऐसे ही लिया था ये। तो नेक्स्ट है हमारा स्पाइडर का प्लांट। इसके तो बहुत सारे बेबीज निकलते हैं, आप डिवाइड करके बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं। ये देखिए portulca की ना बहुत सारी वैरायटी है मेरे पास। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा पेंडेनस। दोस्तों पेंडेनस और स्पाइडर प्लांट में फ़र्क होता है। नेक्स्ट है हमारा जेड प्लांट। देखिए दोस्तों कितनी प्यारी लग रही है गिलहरी इसमें लटकी हुई और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसकी टोपियारी और बोनसाई बना सकते हैं आप। नेक्स्ट है हमारा एस्पेरेगस, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये भी और फैल जाता है एकदम से और इसे भी आप अपनी बास्केट में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा डाइनथस, जो कि सर्दियों का प्लांट भी है। सर्दियों में भी इसने मुझे ढेरों सारे फूल दिए हैं और अभी गर्मियों में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। इसे थोड़ा सा सेमी शेड में रखिए तो अभी भी ये काम करेगा। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा स्नो वाइट का प्लांट। इसे भी हम डिवाइड मेथड से बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। इसके बल्ब आते हैं तो उससे हम बहुत सारे प्लांट। नेक्स्ट है दोस्तों स्वीट पोटैटो वाइन, जो कि मैंने अपने घर में उगाई है। आप इसके ऊपर से पिंचिंग करते रहे ना तो ये एकदम से फैल जाता है प्लांट विड्थ वाइज। ये ऊपर की साइड नहीं और विड्थ में फैलेगा अगर आप इसकी हल्की हल्की पिंचिंग करते रहे। और ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है बास्केट। नेक्स्ट है हमारा मनी प्लांट। देखिए लश ग्रीन इसके लीव्स बहुत ही खूबसूरत। इसे मैंने ग्रीन नेट के नीचे रखा हुआ है तो बहुत अच्छे से सर्वाइव कर रहा है ये, बहुत खुश है यहाँ पे ये। नेक्स्ट है दोस्तों फॉक्सटेल फर्न। ये भी मैंने डिवाइड मेथड से देखिए कितनी अच्छी एक बास्केट तैयार कर ली है। एक एक प्लांट लाई थी और अब मेरे पास इसके तीन प्लांट बन चुके हैं। तो ऐसे आप डिवाइड करके अपनी baskets बना सकते हैं बहुत सारी। देखिए लेयर निकलती है इसकी, बिल्कुल बहुत प्यारी लगती है। और दोस्तों इस प्लांट का नाम भी मुझे नहीं पता है, आप मुझे बताएंगे कॉमेंट सेक्शन में। और ये भी मुझे काफ़ी टाइम से मेरे पास है मगर मुझे इसका नाम नहीं पता है।
तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारा पर्पल हार्ट, ये भी बहुत प्यारा प्लांट है। इसमें छोटे छोटे एक फ्लावर आते हैं पर्पल कलर के। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा अजवाइन का प्लांट। इस प्लांट के तो बहुत सारे बेनिफिट है। इसका एक एक पत्ता आप मॉर्निंग में भूखे पेट खाएं तो गैस वगैरह की प्रॉब्लम नहीं रहती है। तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसकी पिंचिंग करते रहे तो ये विड्थ में बढ़ता है। और नेक्स्ट है दोस्तों ये जेड प्लांट, जो कि मैंने आपको पहले भी दिखाया था। जेड की मेरे पास बहुत सारी baskets, बहुत सारे प्लांट, टोपियारी, बोनसाई बहुत सारे मैंने बना रखे हैं एक एक कटिंग से। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा कैलंचे, जो सर्दियों में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ये इसका देसी वेराइटी है, इसकी हाइब्रिड वेराइटी भी आती है। देखिए कितना अच्छा है, बिल्कुल पत्थर चट्टे के पत्ते की तरह है, एक लीफ से ग्रो होने वाला प्लांट है। बस थोड़ा सा इसको पानी वगैरह कम दीजिए। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा पोर्चुला का, ये है हाइब्रिड वेराइटी इसकी, ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट है। नेक्स्ट है टर्टल वाइन, जो कि बहुत खूबसूरत, ये भी बहुत अच्छी नीचे लेयर जैसी इसकी लटकती है, तो बहुत प्यारी बास्केट लगती है। इससे आप बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा वॉन्डरिंग जू, ये भी मेरे पास इसकी दूसरी वैरायटी है, दो कलर हैं वॉन्डरिंग जू के। नेक्स्ट है पेनीवॉट, ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट है, एकदम से बास्केट भर जाती है, छोटे से छोटे और बड़े से बड़े पॉट में लगाइए। नेक्स्ट है हमारा मार्बल मनी प्लांट, जो कि बहुत ही खूबसूरत, आप देख सकते हैं कितने प्यारे लीव्स हैं इसके। आपने सिंपल वैरायटी देखी होगी मनी प्लांट की, ये डिफरेंट है, तो ये भी देखिए। और नेक्स्ट हमारा स्वीट पोटैटो वाइन, वो मैंने घर से उगाई थी और जो ये है ये मैं परचेज करके लाई हूँ, इसके में पर्पल कलर आता है, तो ये भी बहुत खूबसूरत है। अभी न्यू प्लांट है ना दोस्तों, तो उनकी ग्रोथ थोड़ा सा कम दिख रही होगी आपको। ये देखिए कोलियस का, ये थोड़ा सा धूप में रह गया था किसी टाइम मेरे पास, तो इसका जो कलर है वो चेंज हो गया, मगर आप इसकी पिंचिंग करते रहेंगे ना तो कोलियस का प्लांट भी आप बास्केट में लगा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा दोस्तों स्ट्रिंग ऑफ हार्ट, बहुत खूबसूरत प्लांट है। इसकी दो लेयर मैं लेके आई थी और आज देखिए कितनी पूरी बास्केट भर गई है। इसकी लीव्स देखिए कितनी अट्रैक्टिव है, जैसे बहुत प्यारी प्यारी लाइन टाइप की आती है और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। नेक्स्ट है हमारा डोंकी टेल, ये देखिए दोस्तों एक छोटे सी इसकी लीव से भी ना ये ग्रो कर जाएगा प्लांट, और सक्कुलेंट के उसमें आता है तो उसको धूप भी चाहिए और पानी इसको कम चाहिए, तो ये भी अपना प्लांट आप गार्डन में ऐड कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा वर्बीना का प्लांट, सर्दियों का भी प्लांट है और मेरा ये गर्मियों में भी देखिए फ्लावरिंग कर रहा है। अगर आप थोड़ी सी केयर करें ना, थोड़ी सी अटेंशन दें तो ये आपका गर्मियों में भी सर्वाइव करेगा। नेक्स्ट है सदाबहार का प्लांट, ये है हाइब्रिड वेराइटी। आप देखिए मैंने इसको 8 इंचेस के पॉट में लगा रखा है, इतने अच्छे से सर्वाइव कर रहा है। मैं इसकी छोटी छोटी पिंचिंग करती रहती हूँ ताकि ये विड्थ में बढ़े, नहीं तो सदाबहार जो है वो एकदम से लंबाई में बढ़ता है तो बिल्कुल भी सुंदर नहीं लगता है। तो इस तरीके से आप ये जो दो लीव्स है ना छोटी, इनको पिंच करते रहिए तो ये विड्थ में बढ़ेगा और बहुत ही खूबसूरत प्लांट लगेगा। नेक्स्ट है दोस्तों मिंट, इसे भी हम बास्केट में ग्रो कर सकते हैं दोस्तों, और इसकी ऐसी पिंचिंग करते रहिए आप, तोड़ते रहिए ऊपर से और ये एकदम से फैल जाता है, बहुत ही खूबसूरत और पूरा गार्डन आपका महकेगा। नेक्स्ट है हैवर्थी का प्लांट, ये भी सकुलेंट वैरायटी है, इसे भी पानी कम चाहिए और आप इसे धूप भी चाहिए, एकदम से इंडोर शिफ्ट मत कीजिए, बास्केट का प्लांट है। नेक्स्ट है स्टिंग ऑफ पाल, ये भी गोल गोल अंगूर की तरह इसके जो पत्ते हैं वो आते हैं, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। नेक्स्ट है पिंक सिंगोनियम। दोस्तों सिंगोनियम की एक सिंपल वैरायटी आती है, ये है पिंक, इसके पिंक पत्ते आते हैं। नेक्स्ट है हमारा कॉक्सकॉम, ये देखिए कितना प्यारा वेलवेट की तरह इसके फ्लावर आते हैं, ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट है, मैंने सीड से ग्रो कर रखा है। तो देखिए इसे भी आप बास्केट में ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर मेरी इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy gardening and keep gardening.